जय माता रानी की दोस्तों, आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती की कृपा, माता काली की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आप सभी भक्तों को कि मात्र दो मिनट में किसी भी देवी या देवता को बुला सकते हो। माता काली के मंदिर में बस यह छः चीज़ चढ़ा देना है आपको। अगर यह छः चीज़ माता काली तक आप पहुंचाते हैं और साथ में ये तीन बार मंत्र बोलते हैं, तीन बार ये मंत्र बोल लेते हैं तो आपको ऐसी शक्ति प्राप्त होगी जिस शक्ति से आप किसी भी देवी देवता को और साथ में कोई भी जिसको आप पूजते हो बुला सकते हैं। किसी भी चीज़ की जानकारी लेनी हो, कुछ पूछना हो तो आप यह कार्य करके किसी भी देवी देवता को बुला सकते हैं और उससे बात भी कर सकते हैं। अब यह जो आप वीडियो देख रहे हैं काली माता के भक्तों के लिए नहीं है, यह वीडियो सभी भक्तों के लिए है। जो देवी देवता की पूजा करते हैं उसके लिए भी है और जो भगवान की पूजा करते हैं उसके लिए भी है। क्योंकि मैं मैं जो ये, जो इसमें कार्य बताऊंगी यह काली माँ के मंदिर में आपको करना पड़ेगा। और चाहे आप काली माता की पूजा करो या मत करो, लेकिन यह कार्य आप एक बार ज़रूर कर लेना। अगर यह कार्य कर लोगे तो जो भी देवी देवता आपका है, जिसको आप पूजते हैं, जिनको आप बहुत मानते हैं सबसे ज़्यादा, वही देवी देवता आपके बुलाने से तुरंत दो मिनट के अंदर में हाजिर होंगे। और जो भी आप उससे सवाल करेंगे, जो भी पूछेंगे अपने लिए, अपने घर परिवार के लिए, वह सब कुछ आपको सच्चे वचन पर बताएगा, सत्य ही बोलेगा। उस देवी देवता की किसी भी बात में किसी भी तरह का कोई झूठ नहीं होगा। क्योंकि जब हम ये चीज़ माता के मंदिर में चढ़ाएंगे तो माता ही एक ऐसी शक्ति है जो किसी भी देवता और किसी भी देवी शक्ति को तुरंत आपके सामने लेकर आती है। कलयुग में तीन देवी देवता जागृत है, माँ काली, भैरव बाबा और बजरंगबली। ठीक है, यह तीन देवता ऐसे हैं कि देखिए, इनमें से तीनों में से माँ काली जो है वह ऐसी देवी हैं कि अगर आप किसी देव देवता की मान करते हैं, पूजा करते हैं, किसी को बुलाना चाहते हैं, देवी देवता में से किसी से बात करना चाहते हैं, लेकिन आपने बहुत कोशिश कर ली लेकिन तब भी वह देवी देवता आपके पास नहीं आ रहा है, तो अगर काली माता के मंदिर में आप ये एक चीज़ चढ़ा देंगे जो मैं बताऊंगी इस वीडियो में, छह चीज़ है, एक बार अगर आप चढ़ा देंगे तो आ, आप समझ लीजिए आपका देवी देवता है जिसको बुलाना चाहोगे, माँ काली ही खुद, माँ काली ही खुद लेकर आपके पास आएंगी। अगर वह आना नहीं भी चाहेंगे तब भी माता उसे कैसे भी मना के आपकी ओर लेकर के आएंगी। यह इतनी बड़ी शक्ति है कलयुग की। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से सब कुछ बताने वाली हूँ। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, भक्ति से जुड़ी कोई भी वीडियो, न्यू वीडियो अपलोड करूंगी, उसकी नोटिफिकेशन आप भक्तों तक तुरंत पहुंच जाए। तो देखिए भक्तों, जो मैं इस वीडियो में आपको कार्य बताने जा रही हूँ, यह एक ऐसा कार्य है कि आपको एक ही बार करना है, बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आपको छह चीज़ें बता देती हूँ, क्या क्या चीज़ें हैं आपको माता काली के मंदिर में चढ़ाने हैं। सबसे पहली चीज़ में आपको पानी वाला नारियल लेना है। दूसरी चीज़ में आपको तीन लेने हैं साबुत सुपारी। साबुत सुपारी जो आपको दुकान पर मिल जाएगी, गोल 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 होती है, तो वो साबुत सुपारी आपको ले लेना है, ठीक है। तीसरी चीज़ में एक लेना है पान का पत्ता साबुत डंटी वाला, ठीक है। साबुत डंडी वाला जो पान का पत्ता होता है वही ले, और टूटा हुआ भी आपको मिलेगा, लेकिन आपको वो नहीं लेना है। हमेशा काली माता को चढ़ाया जाता है तो साबुत पान का पत्ता ही चढ़ाया जाता है। चौथी चीज़ में आपको ले लेने हैं पांच सफ़ेद वाले पेड़े, आपको दुकान पर मिल जाएंगे, जितने के भी आए तो आपको पांच पेड़े ले लेने हैं। साथ में पांचवी चीज़ में आप लोग को क्या लेना है, पांचवी चीज़ में आ, माता के ग्यारह नींबू की माला आपको ले लेना है। ग्यारह ग्यारह नींबू की माला आप अपने घर से ही बनाएंगे, बस आपको दुकान से नींबू लेकर आने हैं और सुई धागे से अपने घर में बैठ के माता के नींबू की माला बनानी है, ठीक है, काले धागे से। तो ये पांचवी चीज़ हो गई। और छठवीं चीज़ में आपको क्या लेना है, छठवीं चीज़ में बतासे और दस लौंग, बस यही चीज़ें हैं जिनका आपको इस्तेमाल करना है। और मंत्र में आपको आगे बताऊंगी, पहले यह बता देती हूँ कैसे आपको माता के मंदिर में, काली माता के मंदिर में ये छह चीज़ चढ़ाना है। सबसे पहले देखिए, आपके आसपास में जो भी काली माँ का मंदिर है वहाँ पर जाइए, वहाँ पर जाकर सबसे पहले माता को नारियल चढ़ाएं। और याद रखिएगा, जब आप नारियल लेंगे पानी वाला तो उस पर काला धागा बांध लीजिएगा सात बार। जब सात बार आप उस पर कलावा बांध लेंगे, ठीक है, कलावा बांध लेंगे तो आपको सबसे पहले माता काली के मंदिर में इसे रख देना है। सात बार आपको नारियल में कलावा बांध लेना है और बांध करके काली मंदिर में रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको साथ में पानी के ऊपर पानी के ऊपर साबुत सुपारी भी रख देनी है। माता को भोग में पांच पेड़े और जो आपने पांच पेड़े में से थोड़ा थोड़ा सा तोड़ के, पांचों में से तोड़ के माता को भोग लगा देना है। बाकी जो प्रसाद बचेगा वो आप अपने घर में प्रसाद तौर पर खा सकते हैं। और उसके साथ जो आपने नींबू की माला ली है, वह नींबू की माला आपको आ, आपको अपने हाथों से माता की मूर्ति को पहनाना है। मतलब माता को पहनाना है आपको अपने हाथों से हाथों से नींबू की माला नींबू की माला पहनाने के बाद एक कपूर या दो कपूर जला के जो आपने पांच बतासे और पांच बतासे में दस लौंग ली है, वह आपको एक एक करके माता को वही मंदिर में चढ़ा देनी है। और चढ़ाते समय आपको कहना है, हे माता काली मैया, जगत जननी कलयुग की मैया भगवती माता, मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, करती हूँ, जो भी हो, कि मैं जिस भी देवी देवता को बुलाऊँ उस देवी देवता को मेरे पास तुरंत लेकर आओ। मैं अपनी देवी देवता से जिससे भी बात करना चाहूँ आप उसको तुरंत मेरे सामने हाजिर करो, ठीक है। या मन मन में मन ही मन में आपको बोलना है। और आपको क्या करना है, जब यह चीज़ें आप जाकर चढ़ा देंगे तो उसके बाद आपको अपने देवी देवता को बुलाना है। जो भी आपके देवी देवता जिसकी पूजा करते हैं उसको बुलाना है बैठ के, वह आपके सामने दो मिनट में आएंगे, ठीक है। और बुलाएं कैसे, बुलाने के लिए मैं मंत्र बता रही हूँ, ध्यान से सुनिए। ओम जयंती मंगला काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा समा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते, ठीक है। यही मंत्र बोलना है। एक बार और मैं बता दे रही हूँ, तो सुनिए। ओम जयंती मंगला काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा समा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते, ठीक है। यह माता काली का जो बीज मंत्र है मैंने आपको बताया है, यह भी महाकाली का बहुत पावरफुल मंत्र है। जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई कि मैं शुरुआत से लेकर अभी तक भी इन दो मंत्रों का जाप ही करती हूँ। पहला है ओम क्रीम कालिका नमः और दूसरा यह वाला है जो मैंने आपको बताया। अब यह मंत्र आपको तीन बार बोलना है और अपने देवी देवता को बुलाना है उनका नाम लेके। जैसे ही आप अपने देवी देवता का नाम लेकर उस देवी देवता को पुकारते हैं तो माता काली स्वयं आपके देवी देवता को दो मिनट के अंदर आपके सामने लाकर हाजिर करेंगी। और समझ लीजिए, जो भी सवाल आप करेंगे अपने देवी देवता से, कुछ भी अगर पूछ रहे हैं अपने लिए, अपने घर परिवार के लिए, तो माता आपको सच्चे वचन पर बताएगी। अगर आप देवी शक्ति को बुला रहे हैं तो, अगर देवी किसी देव देवता को बुला रहे हैं तो आपका देवता भी आपको सच्चे वचन पर ही बताएंगे। तो आप पूछेंगे तो इस तरीके से आप मात्र दो मिनट में किसी भी देवी को या देवता को बुला सकते हो। यह सबसे बड़ा उपाय है एक काली माता की ऐसी शक्ति जो किसी भी देवी देवता को आपकी ओर खींच कर ले लेके आ सकती है। ठीक है, तो भक्तों मैंने तो आपको अच्छे से समझा दिया और आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आ गया, नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं कमेंट में कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगी। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव। काल काली जय काली माता, बाबा भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना पूरी करे।